हेलो फ्रेंड्स वेलकॉम पेक टू माई चैनल और कैसे हैं आप सब फूब आप लोग अच्छे होंगे आज है मंडे और आज सावन का पहला सौंबार है आज बस कहीं मंदर वगएर तो जाना नहीं है वैसे इनका हॉलिडे है लेकिन हमारे अगवालियर में मैंने आपनों को कली बताया था कि काफी केस वगएर हो गए है तो इसलिए पूरा गवालियर बंद कर दिया गया है मंदर वगएर खुले थे मौर्णिंग में दस बचे तक खुले थे दस बचे के बाद बंद हो गए थे कि मंदर वगएर ना जाकर घर पर भी बैट कर पूजा कर सकते हैं आराम से बस मैंने जो है पूजा वगएर कर ली है और आज पाष्ट रखा है बैसे भी रखती हूं लेकिन सावन सौंबार का थोड़ा सा बिसेस महत होता है तो बस वही है और अब देखती हूं मैं अपने लिए खाने के लिए क्या बनाती हूं इन्होंने भी कुछ नहीं खाया है अब यह प्लाल चाय तो नहीं बनाने वाली हूं दही रखा हुआ है तो सोच्रिंग पहले लसी बना लेती हूं तो यह भी पीलेंगे मैं भी पीलूँगी उसके बाद फिर मन होगा न तो चाय बना लूँगी और सावन के सौंबार मैं न लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी तो काफी अच्छा लगाता लेकिन इस बार कहीं नहीं जाना है और आप लोगों के यहां कैसा है आपने सावन संबार मैं क्या किया मंदिर गए कैसे पूजा की जरूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ तो देखती ह क्या रूटीन रहता है क्या आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ व्लॉग मैंने स्टार्ट कर दिया है और आज वैसे तो कुछ स्पेशल है नहीं क्यों चलिए मिलती हूं मैं आप लोगों से थोड़ी देर बाद अभी आ गई हूं मैं किचिन में और बनाने वाली हूं लस देख सकते हैं तो यह मैंने दही को जमाने के लिए निकाला है जब जमाऊंगी न तब उस टाइम यूज मैं लूगी और बस इसमें मैं एट कर दिया ठंडा पानी साथ में डाल दी है आइस क्यूप्स चीनी खतम हो गए चोटे कंटेनर में तो उसी को मैं फिल कर रही हूं स साथ साथ मैंने लसी के लिए भी जार में एट कर दी है और बस अब मैं जार को बन करके चला लूँगी तो ठंडी ठंडी लसी बन कर तयार हो जाएगी तो बस इसको मैंने चला लिया है लसी बन कर हो चुकी है तयार उसी को मैं निकाल रही हूं ग्लास में और लसी जो है ना लसी पीने के बाद अभी मैं आगई हूँ किचिन में और यहाँ पर जो भी बरतन रखे हुए हैं उनी को मैं क्लीन कर रही हूँ मैं फिर सोचा बाद मैं कुछ खाने के लिए बनाऊंगी क्योंकि वैसे भी मेरी आदत है कि 12 बजे से पहले जब भी मैं फास्ट रखती हूँ बारबजे के बाद ही मैं खाती हूँ और पानी मैं नहाने के बाद ही पीती हूँ तो मैं नहाने के बाद ही पीती हूँ और कुछ भी खाती पीती हूँ तो बारा बजे के बाद ही मैं खाती पीती हूँ तो अभी जो लसी बनाई है वो मैं न बनाई थी 12 बजे और अभी जो है न आप कुछ टाइम बात देखती हूँ फिर मैं क्या बनाती हूँ और ये भी न हॉली में है तो बस इनी से मैं कुछ बात कर रही थी कुछ हासी मजा की बात हो रही थी तो मैं स्टार्डिंग में हस रही थी तो बस हम बात हैं कर रहे थी किसी टॉपिक पर और मैं इनसे ये भी पुछ रही थी कि बताओ क्या बनाऊ तो इनका ये था कि ऐसा कुछ बना लो जो मैं भी खालू और तुम भी खाले ना लेकिन फिर ये बोले कि चलो मैं जो है ना अलू की फिंगर्स बनाता हूं वो जो है ब्रत में भी खा लेंगे और मैं भी खा लूँगा तो फिर मैंने बोला कि नहीं आप बैटो मैं बनाओंगी क्योंकि फिर मैं दैस्पी भी शेयर कर लूँगी तो इसलिए और बैस्पी बह जो बहुत अच्छी लगी और ये ना बच्चों के लिए बना सकते हैं बच्चों को ऐसी चीज़ा काफी पसंद आती हैं बनाना भी एजी है और वो सौक से खाते हैं तो बस उसी के लिए मैं यहापल जो आलू है उनको छील रही हूँ और मैंने बरतन वगरे क्लीन करने के बा इसमें आलु को कट कर लूँगी फिंगर्सेफ में है अगर आपके पास नहीं है तो आप चाकू से भी इनको ट कर सकते हैं तो इससे देखिए चॉपर है ना बहत आसानी से कट जाते है तो जब भी मैं बेशन बाली भी जो बनाती हूँ ना आलू की फिंगर्स वो भी इनी स कट करती हूं तो बस आलू चीलने के बाद उनको वाश किया और कट किया यह कट चुकी है यह आप देख सकते हैं तो अब मैं फिर से इनको एक बार अच्छे से वाश करूंगी तो मैंने चौपर में ही पानी अट कर लिया है इनको मैं निकालती जा रही हूं अभी थोड़ी द साथी साथ दूद भी बॉइल हो रहा है और छोटी कड़ाई में मैंने ओइल भी रख दिया है ताकि गरम हो जाए और यह भी आप देख सकते हैं लेकिन यह सोनी रहे हैं लेट हुए हैं और बस वहीं से जो है न मुझे डारेक्शन दी रहे हैं कि ऐसा करना है वैसा करना है तो यहाँ पर मैं प्लेट में जो है टिश्यू पेपर बिछा रही हूँ और चाय भी बॉइल हो चुकी थी तो इसमें मैंने दूद आट कर दिया है और यहाँ पर ऑईल गरम हो चुका है तो इसमें जो आलू है उनको मैं एट कर दूंकी और देखिए बिलकुल भी जो है न सारा निकल गया है और आराम से इजली यह फ्राय हो जाएंगी तो बस मैं इनको जो है न अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक फ्राय कर लूँगी लेकिन बाद में यह सॉप्ट होई गई थी क्योंकि इन मैं जो है न कॉन फ्लोर वगएर नहीं डला था अगर कॉन फ्लोर वगएर समें करेंगे न तो यह किरिस्पी रहेंगी तो ब्रत के लिए बना रही हुए इसलिए सिंपल ही बना रही हूँ और कुछ लोग जो है कमेंट करते हैं कि ब्रत में ओयल का नहीं खाया जाता है आप ओयल का खा रही हो तो हमारे ऐसा कुछ नहीं है ओयल का खा लेते हैं क्योंकि जो ब्रत में चिप्स बगेरे फ्राय होती हैं वो भी ओयल में ही फ्राय होती हैं और ब्रत की चिप्स भी हमारे खा लेते हैं तो जो साबुदाने बड़े मैंने बनाए हैं पहले ओईल में तो इसी लिए लेकिन हमारे खा ले दें तो ब्रत का ही खाते हैं तो ओईल में फ्राइ की हुई चीच खा लेते हैं तो बस इनको ही मैंने फ्राइ कर लिया एक बार की और निकाल लिया है और बस सेकर्ड टाइम का भी मैने बने करने के लिए डाल दीं जो भी आलू ते ना दूँद भी बॉइल हो चुका है तो बस मैंने गैस को आफ करके अग दब दिया है और चाए भी बनकर त्यार हो चुकी है तो यह भी आप देख सकते फ्राइ हो चुके हैं इनको ही मैं निकाल रही हूँ और बस अब जो है चाय को भी मैं चान लूँगी अलू की फिंगर्स और चाय बनकर तयार है तो बस यह जो है ना टमैटो केचप बगएर के साथ खा लेंगे उसके साथ भी काफी अच्छी लगती है लेकिन मैं सिंपली खाऊंगी ऐसे क्योंकि मैंने ब्रत के लिए बनाया है तो यह आप देख सकते हैं देखकर खाने का मन तो जरूर हुआ होगा मुझे पता है क्योंकि आप लोग बोलते हो ना अच्छी रैस्पी बना कर दिखाते हो हमारा खाने का मन कर जाता है तो आप लोग भी आ जाईए हमारे साथ खाने के लिए और बच्चों के लिए आप इसको बनाएंगे ना तो आइम शूर उन्हें बहु अभी मैं आ गई हूँ रूम में तो बस कपड़े वगएर उठाकर लेकर आई हूँ बालकनी से क्योंकि वो सुख चुके हैं उनको फोल्ड करके रखना है यहाँ पर प्रेस वगएरे भी मैंने रख दिया है इनोंने की थी तो ऐसी रख दिया था उसको मैंने रख दिया है जगे पर और बस इनके जो कपड़े हैं उनको मैं फोल्ड कर रही हूँ अभी जो है न कपड़े जादा ही निकलते हैं क्योंकि यह ओफिस बगर जाते हैं तो डेली इनकी ड्रेस चेंज होती है और डेली फिर वाश भी करने पड़ते हैं लेकिन क्या करें अभी इस टाइम पर ज़रूरी भी है और अभी ना हमारे कोई आने वाला है तो कौन आने वाला है आप लोग बताईएगा और नेक्स्ट ब्लोग में आप लोगों से मैं मिलवाओंगी उनको तो बस मेरे को सब्सक्राइबर हैं चलिए उनको मैं विश कर देती हूँ सबसे पहले जिनका मैं ना मलूगी उनकी आईडी का नाम है आलोग सिंग बहagयल इनके हस्बैंड का बिर्थडे है 6 जूलाई को उनका नाम है आलोक विश को शकी वेपन, बुर्थडे है एक और सब्सक्राइबर है जिनका नाम है मंझू ज़ा इनकी एंवरस्री है 7 जूलाई को शकी यू birthday dear आप खुश रही है happy रही है तो बस कपड़े वगएर फोल्ड करने के बाद यहाँ पर मैं जो है जाडू लगा रही हूँ और यह जा रहे हैं दूद लेने के लिए बोल रहा है अगर मिल जाएगा तो ले आउंगा और vegetables भी खतम हो गई है अगर कुछ मिल जाएंगे तो vegetables भी ले आएंगे तो बस उसी के लिए यह जो है mask बगएर लगा रहे हैं और bag बगएर ले रहे थे तो बस अब यह जा रहे हैं और इसी ब्लोग को मैं आगे continue करूंगी और आपको पता चल जाएगा कि हमारे कौन आया है तो नेक्स्ट ब्लोग का वेट कीजिएगा तो अचलिए friends आज के इस ब्लोग को यही पर end करते हैं अगर आज का यह ब्लोग आप लोग को पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा साथ मैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्ट वीडियो में तब तक लिए बब बाई